Jai Hind veterans, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। अक्टूबर और नवंबर में हर एक पेंशनर को अपना LIFE CERTIFICATE जमा करना होता है, लेकिन स्पर्श के नियम कुछ अलग है। स्पर्श में उसी महीने में आपको LIFE CERTIFICATE जमा करना है जिस महीने में आपने लास्ट ईयर जमा किया था, यानी कि आपने मई 2023 में जमा किया तो मई 2024 में करना है, और आपने अप्रैल 2022 में किया है तो आपने अप्रैल 2023 में जमा किया होगा और अगले साल अप्रैल 2024 में ही आपको जमा करना है। और जिनका बैंक से अभी तक पेंशन आ रहा है उनको अक्टूबर और नवंबर में ही अपना LIFE CERTIFICATE bank में जमा करना है। तो इस वर्ष में कैसे कैसे हम चेक कर सकते हैं कि मुझे मेरा LIFE CERTIFICATE कब जमा करना है। देखिए यहाँ पे दो बड़े तरीके हैं। सबसे पहला तो आप जैसे ही स्पर्श में लॉगिन करेंगे तो आपको स्पर्श में लॉगिन करते ही होम पेज पर नेक्स्ट Identification Due Date दिखाई देगी। देखिए मैंने यहाँ पे स्पर्श में लॉगिन किया है, आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, और यहाँ पे आप देखेंगे तो रेड कलर में लिखा हुआ आ रहा है next identification to be done on और बिफोर 30 सितंबर 24, यानी सितंबर 2023 में ये LIFE CERTIFICATE जमा करा गया है। तो ये LIFE CERTIFICATE successfully accept होने के बाद स्पर्श में आपकी डेट ऑटोमेटिकली एक साल के लिए बढ़ जाएगी और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि डेट आ चुकी है 30 सितंबर 2024। पहला तरीका तो ये है। दूसरा तरीका है आपको माई डॉक्यूमेंट में पेंशन स्लिप के ऊपर जाना है, आपको अपनी पेंशन स्लिप डाउनलोड करनी है। तो देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे माई डॉक्यूमेंट्स। माई डॉक्यूमेंट में सबसे पहले ही आपको देखने को मिलेगी पेंशन स्लिप। यहाँ से अपना महीना सेलेक्ट करें, लेटेस्ट जो भी आपकी पेंशन स्लिप है उसको सेलेक्ट कर लें और नीचे लिखा हुआ आ रहा है पेंशन स्लिप सितंबर 23, इसके ऊपर क्लिक करें। तो आप इसके ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक डाउनलोड का ऑप्शन आएगा जिसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है और अपनी पेंशन स्लिप को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड हो चुकी है, इसको आप यहाँ से ओपन पे क्लिक कर देना है। आपकी जो पीडीएफ है पेंशन स्लिप की वो ओपन हो जाएगी। ये देखिए सितंबर 23 की जो पेंशन स्लिप है ओपन हो चुकी है और इसमें सबसे बॉटम में लिखा रहेगा next Identification Due Date 30 सितंबर 2024। तो ये पेंशन स्लिप आपकी हर महीने आती है, और इस पेंशन स्लिप को देखकर आप पता लगा सकते हो कि मुझे नेक्स्ट टाइम अपना आइडेंटिफिकेशन कब करवाना है। तो इस पेंशन स्लिप के अनुसार सितंबर 2024 में LIFE CERTIFICATE जमा करना है, क्योंकि इस साल का LIFE CERTIFICATE जमा करने के बाद में ही ये डेट अपडेट हुई है। इसके अलावा एक तरीका और है, यदि आपके पास स्पर्श का यूज़र नेम और पासवर्ड नहीं है तो आपको स्पर्श में लॉगिन करने से पहले ही अपने आइडेंटिफिकेशन स्टेटस की जानकारी देखने को मिलेगी। इसके लिए स्पर्श की वेबसाइट को ओपन करने के बाद आपको ऑप्शंस में जाना है और उसके बाद सर्विसेज के ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप सर्विसेज के ऊपर क्लिक करेंगे तो नीचे एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा ट्रैक में know your Sparsh PPO and identification status, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके का एक ऑप्शन दिखाई देगा जिसमें आप यूनिक आइडेंटिफायर यानी अपना bank account number, personal number और स्पर्श का पीपीओ नंबर या ईपीपीओ नंबर, इनमें से कोई भी एक जानकारी सेलेक्ट करने के बाद आपको वही जानकारी यहाँ पे एंटर करनी है। एंटर करने के बाद कैप्चा कोड डालना है और सर्च के ऊपर क्लिक करना है। तो आपके सामने यहाँ पे नेक्स्ट Identification Due Date के साथ में कई जानकारियाँ दिखाई देगी, जिससे भी आप जान सकते हो कि मुझे अपना LIFE CERTIFICATE कब जमा करना है। तो ये थे तीन बड़े तरीके जिसके ज़रिए आप ये जान सकते हो कि मुझे मेरा आइडेंटिफिकेशन यानी मुझे मेरा LIFE CERTIFICATE कब जमा करना है। तो आपको मैंने इस वीडियो में ये जानकारी दी कि ये कैसे पता लगाएँ कि मुझे अपना LIFE CERTIFICATE कौन से महीने में जमा करना है। तो आशा करता हूँ कि आपको सभी तरीके समझ में आ गए होंगे। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक कर सकते हैं, वीडियो को शेयर कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।
For more updates, subscribe to our channel and enjoy watching the videos.